आज शुक्ल योग है, पूरा दिन रहेगा। आज चंद्रमा कुंभ राशि में है और सूर्य भगवान मीन राशि में चल रहे हैं। आज का राहु काल दोपहर को 12 बजे से लेकर 1:30 तक रहेगा। आज दिशाशूल बुधवार को पश्चिम दिशा में दिशाशूल होता है, इसलिए यात्रा शुरू करने से पहले मिष्ठान ग्रहण करें और अपने इष्ट देव को नमस्कार करें ताकि आपकी यात्रा मंगलमय रहे, निर्विघ्न आपकी यात्रा संपन्न हो। आज का शुभ समय, आज का लाभ चौघड़िया रहेगा प्रातः 8 बजे से लेकर 9:30 तक और अमृत चौघड़िया रहेगा 11 बजे से लेकर 12:15 तक। ये समय बहुत ही उत्तम है, इसमें आप किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य कर सकते हैं।
आज का पंचांग आचार्य जी ने बताया। आज के Rashifal भी जान लेते हैं कि Rashifal के अनुसार कैसा आपका दिन रहने वाला है, कैसी आपकी दिनचर्या रहेगी और किन कार्यों को आज आपको करना चाहिए और कौन से कार्य ऐसे रहेंगे जिनसे आपको बचना चाहिए। आचार्य जी, आज के Rashifal के अनुसार बताएं कि दिनचर्या कैसी रहेगी।
आज मेष राशि के लोग परिवार के साथ मंदिर दर्शन के लिए जा सकते हैं। नए लोग आपसे जुड़ेंगे, किसी विशेष कार्य में आपको मदद मिलेगी। छात्रों को आगे बढ़ने का आज पूरा मौका मिलेगा। वृष राशि के लोगों के लिए आज भाग्य पूरा साथ देगा। पारिवारिक जीवन खुश रहेगा। सेहत के मामले में आप आज फिट नजर आएंगे। पुराने दोस्तों से मिलने का आज मौका मिलेगा। मिथुन राशि के लोगों के लिए आज आपके दोस्त घर पे मिलने आपसे आ सकते हैं। कोई जरूरी कार्य पूरा होने की आज उम्मीद है। आर्थिक पक्ष पहले से अपेक्षा बेहतर रहेगा। वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। छात्रों को पढ़ाई के लिए विदेश जाना पड़ सकता है। कर्क राशि के लोगों के लिए आज मन में नए विचार उत्पन्न होंगे। किसी कार्य के लिए योजना तैयार कर सकते हैं। आमदनी में बढ़ोतरी होगी और कारोबार में भी बढ़ोतरी होगी। सिंह राशि के लोगों के लिए आज का दिन सामाजिक कार्यों की तरफ आपका मन लग सकता है। लोगों के बीच आपकी तारीफ हो सकती है। परिवार के साथ कहीं घूमने का प्लान भी आप कर सकते हैं। व्यापार में लगा पैसा आपको फायदा देगा। कन्या राशि के लोगों के लिए आज कैरियर में आपको नई दिशा मिलेगी। कार्यस्थल पर सम्मान में आपके बढ़ोतरी होगी। नौकरी पेशा वालों के लिए आज उन्नति होगी। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। सेहत भी अच्छी बनी रहेगी।
तुला राशि के लोगों का आज परिवार के सहयोग से पूरा कार्य संपन्न होगा। किसी दोस्त का घर आगमन भी हो सकता है। सुख शांति में बढ़ोतरी होगी। वृश्चिक राशि के लोगों के लिए आज दोस्तों की मदद आपको मिलेगी। रुका हुआ पैसा भी वापिस आ सकता है। छात्रों के लिए आज का दिन बहुत ही शानदार रहेगा। शुभ समाचार मिल सकते हैं। धनु राशि के लोगों के लिए आज आर्थिक लाभ होगा। परिवार में रिश्ते मजबूत होंगे। छात्रों को अच्छे मौके मिलेंगे। लक्ष्य को निर्धारित करने का समय बहुत अच्छा है। मकर राशि के लोगों के लिए मन में कोई नया विचार आज उत्पन्न हो सकता है। काम ज्यादा होने से मन में थोड़ा तनाव रहेगा। प्रॉपर्टी को लेकर आपको कोई बड़ी डील आप हाथ लग सकती है। कुंभ राशि के लोगों के लिए आज सोचे हुए सभी कार्य पूरे होंगे। कारोबार में पैसा लगाना फायदेमंद रहेगा। विवाहितों के लिए आज बहुत अच्छा दिन रहेगा। मीन राशि के लोगों के लिए जीवन में कुछ बदलाव आ सकते हैं। संतान पक्ष की ओर से खुशखबरी मिलेगी। दफ्तर में उलझे हुए मामले आज सुलझ जाएंगे।
आज का Rashifal आचार्य जी ने बताया कि Rashifal के अनुसार कैसा आपका दिन रहेगा, कौन से कार्य आपके लिए लाभकारी हो सकते हैं और किन कार्यों से आज आपको बचना चाहिए, वो भी आचार्य जी ने आपको बताया है। चलिए दर्शकों से भी बात करते हैं। चरखी दादी से पहले दर्शक कृष्ण कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत बहुत स्वागत है कृष्ण कुमार जी आपका कार्यक्रम में। कृष्ण कुमार जी, हमारी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
हाँ मैडम।
जी, कार्यक्रम में जुड़ गए हैं आप, बहुत बहुत स्वागत है। पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं?
मैडम मेरी डेट ऑफ बर्थ है 11 मार्च 1986।
4 मार्च 1986।
मैडम मेरी डेट ऑफ बर्थ है 11 मार्च 1986।
बिल्कुल ठीक है। 11 मार्च 1986।
नहीं सर, 11 मार्च 1986।
ठीक, बिल्कुल ठीक। बताइए, टाइम बताइए।
सुबह 4 बजे सर।
बिल्कुल, पूछिए, प्रश्न पूछिए।
गुरु जी मेरे को दोपहर को दिखाई कम देता है और शाम होते ही अच्छा दिखने लगता है। हाँ गुरु जी मेरे को दोपहर को कम दिखाई देता है और शाम को बिल्कुल अच्छा दिखाई देता है।
सेहत के बाद बिल्कुल देखिए, <clears throat> आपके जन्म कुंडली में द्वादश भाव थोड़ा पीड़ित है, उसके कारण मानसिक अशांति रहती है, उसका असर दृष्टि पे पड़ता है। आप खुश रहें, किसी प्रकार की मानसिक परेशानी से बचें। मन खुश रहेगा तो कोई भी बीमारी आपको नहीं पकड़ेगी। फिर भी सूर्य को जल देना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दृष्टि दोष जो भी होते हैं वो शनि सूर्य के कारण होते हैं। तो सूर्य को जल दें और एक पीला कद्दू वीरवार को आप शिवलिंग पे जरूर चढ़ाएं। अगर आपको महामृत्युंजय आता है तो उसका पाठ भी करें।
ये 3 महीने लगातार कीजिए, इससे आपको फर्क नजर आएगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया कृष्ण कुमार जी हमारे साथ कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले दर्शक शिमला से हमारे साथ जुड़ गए हैं सुनील। सुनील जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार जी।
नमस्कार जी। जी पूछिए।
हाँ, ये डेट ऑफ बर्थ 2 अप्रैल 1978,
2 अप्रैल 1978
शाम के 5:30 बजे।
शाम को 5:30।
मन अशांत रहता है, स्वास्थ्य भी ढीला जैसा रहता है।
बिल्कुल, देखिए समय,
पढ़ना भी डाला है, नौकरी भी ठीक है।
देखिए आजकल मानसिक अशांति हर जगह ही है। कोई ऐसा इंसान नहीं जिसको तनाव ना हो, टेंशन ना हो, क्योंकि सुबह सुबह उठने से पहले ही टेंशन शुरू हो जाती है, तैयार हो, वहाँ जाना, लेट हो गए, ये है वो है। परंतु उसको जब अधिक मात्रा में हो जाती है वो, तो एक बीमारी बन जाती है। तो आप सोचे कम। वैसे तो इंसान अच्छे हैं आप, कन्या लगन आपका आ रहा है, बुध अच्छा है, परंतु बिना मतलब की चिंताएं, दूसरों की अपेक्षाएं ज़्यादा होती है आपको भी, उसने ऐसा नहीं किया, ऐसा नहीं किया, ऐसा नहीं किया, उसके कारण क्या अपना चंद्रमा खराब हो जाता है। इसलिए अपने काम में संतुष्टि रखें, दूसरों पे भरोसे पे मत बैठें, अपना करते रहें कार्य। मानसिक अशांति को दूर करने के लिए आपको केसर का तिलक लगाना पड़ेगा, वो लगाते रहें कम से कम 3 महीने। और रविवार को बंदरों को गुड़ चना दीजिए। ये उपाय करो, इससे आपको बहुत फर्क नजर आएगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सुनील जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। चंडीगढ़ से अगली दर्शक हमारे साथ मंजीत कौर जुड़ गई हैं। मंजीत कौर जी, बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
हाँ जी।
कार्यक्रम में जुड़ गई हैं आप, पूछिए क्या पूछना चाहते हैं।
हाँ जी, मैं अपनी बेटी के बारे में पूछना चाहती हूँ। मेरी बेटी को सरकारी जॉब मिल जाएगी?
बोलिए।
मेरी बेटी को सरकारी जॉब मिल जाएगी?
हाँ जी, जन्म समय बताइए, जन्म दिनांक बताइए।
उसकी 20 फरवरी 1990।
20 फरवरी 1990, बिल्कुल ठीक है।
नाम प्रनीत कौर।
टाइम बता दीजिए।
टाइम सुबह 8 बजे।
सुबह 8 बजे,
हाँ जी।
बिल्कुल ठीक है। देखिए, हम अक्सर बताते रहते हैं कि सरकारी सर्विस के लिए आप अपने पिता को खुश करें, दादा को खुश करें, जो भी पुराने आपके संस्कार है उसको निभाएं।
हाँ जी।
जब बच्चा अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करता है तो उसका सूर्य अच्छा हो जाता है, चंद्रमा अच्छा होता है, और सूर्य और चंद्र ही सरकारी सर्विस देते हैं, सरकार से लाभ देते हैं। कई बार ऐसा होता है जन्म कुंडली में योग होता है, परंतु उस योग को बच्चा स्वयं खराब कर लेता है, क्योंकि माता पिता की बात नहीं मानता, तो उससे क्या है, चंद्रमा भी खराब, सूर्य भी खराब।
हाँ जी।
तो सबसे पहले जो बच्चे सरकारी सर्विस चाहते हैं उनको सबसे पहले माता पिता के आज्ञा का पालन करना चाहिए। जो भी उनके दिशा निर्देश है, तो आपकी बेटी से यही सलाह दी जाती है कि वो माता पिता की सेवा करें, माता पिता की आज्ञा का पालन करें। जैसे दिशा निर्देश उसको मिले वो करती रहें, उससे उसका सूर्य अच्छा हो जाएगा, चंद्रमा अच्छा हो जाएगा। सरकारी सर्विस का योग है इसका, ऐसी बात नहीं है, थोड़ी मेहनत की कमी है, मेहनत करो और सरकारी सर्विस मिल जाएगी। सूर्य को जल इसके लिए बहुत ही ज़रूरी है, वो करते रहें, इसको सरकारी सर्विस मिल जाएगी।
बहुत बहुत शुक्रिया मंजीत कौर जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। तो आचार्य जी, आज एक मुद्दे को लेकर आपसे बात करेंगे, लव मैरिज को लेकर, हालांकि जिसका बहुत ज़्यादा ट्रेंड अब चल रहा है, ज़्यादातर बच्चे अपनी पसंद से ही शादी करना पसंद करते हैं। लेकिन आचार्य जी, कहीं ना कहीं ये माना जाता है कि विवाह करने में परेशानियां आती है, नहीं विवाह हो पाते हैं, तो इसके क्या कारण है आचार्य जी?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, प्रेम विवाह शास्त्र में उत्तम माना गया है।
हम्म
इसको हम गंधर्व विवाह भी कहते हैं।
हम्म
विवाह कई प्रकार के होते हैं, 8 प्रकार के होते हैं, जिसमें सबसे उत्तम माना गया है वैदिक विवाह, उसके बाद गंधर्व विवाह यानी अर्थात प्रेम विवाह।
जी। हम्म हम्म
जो वैदिक विवाह है उसमें पूरा समाज होता है, जयमाला होती है और विधि पूर्वक हवन पूजा पाठ के बाद वो कार्य संपन्न होता है। जैसे भगवान श्री राम का हुआ था, वो परंपराएं हिंदुस्तान में अभी भी चलती आ रही है।
जी। हम्म
तो उसको वैदिक विवाह, उसमें हिंदुस्तान में सबसे उत्तम विवाह उसी का माना जाता है।
जी।
दूसरा है गंधर्व विवाह, यानी अपनी इच्छा से विवाह करना।
हम्म
ये अच्छी बात है क्योंकि दोनों के भाव मिलते हैं, विचार मिलते हैं, तो गंधर्व विवाह करने में कोई बुराई नहीं है।
हम्म
परंतु इसके लिए बहुत त्याग करना पड़ता है, लड़के को लड़की को, दोनों एक दूसरे को प्रति समर्पित हों, त्याग हो, क्योंकि विवाह से पहले कुछ और बात होती है, सुहावना सफर होता है, विवाह के बाद वास्तविकता आ जाती है।
हम्म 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 चीजें बदल जाती है। हाँ आचार्य जी, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए ये भी आपसे जरूर जानेंगे, लेकिन हमारे दर्शक शिमला से हमारे साथ जुड़ गए हैं तो उनसे भी बात कर लेते हैं।
तो
रत्नी हमारे साथ शिमला से जुड़ गई हैं। रत्नी जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
हाँ जी।
रत्नी जी, कार्यक्रम में जुड़ गई हैं आप।
बोलिए,
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
जी पूछिए, क्या पूछना चाहती हैं?
पंडित जी, मेरा डेट ऑफ बर्थ तो है नहीं है, ऐसे 1957 बोलते हैं, 1957 बोलते हैं, पर
कोई बात नहीं,
वो मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, मैं बीमार रहती हूँ।
बिल्कुल ठीक है। देखिए, जब भी जन्म कुंडली नहीं होती हमारे पास, हम प्रश्न कुंडली से उस व्यक्ति के विषय में बताते हैं। तो आपकी प्रश्न कुंडली से जो नज़र आ रहा है वो आपको थोड़ा सा इच्छा शक्ति मजबूत करनी पड़ेगी, यानी will power strong करनी पड़ेगी।
Will power आपकी कम है, ये बीमारी का मुख्य कारण है। और नसों की प्रॉब्लम, थकान हो सकती है आपको। फिर भी कोई घबराने की बात नहीं है, उम्र है आपकी। थोड़ा सा इच्छा शक्ति बढ़ाएं, थोड़ा स्वास्थ्य के प्रति ध्यान दें, सैर करें, अच्छा भोजन करें और उपाय भी साथ साथ करते रहें। एक तो महामृत्युंजय का पाठ आप स्वयं जरूर किया कीजिए। सोमवार को जाके शिवलिंग पे दूध चढ़ाएं, जल चढ़ाएं और हो सके तो वीरवार को एक पीला कद्दू आप शिवलिंग पे जरूर चढ़ाएं। ये आप 6 महीने कीजिए, इससे आपको फ़र्क नजर आएगा। थोड़ा प्रयास भी आप भी स्वयं भी करें, थोड़ा दवाई पानी लें और प्रयास करें, उपाय करें। सारी चीज़ मिलके ही आपको अच्छा स्वास्थ्य दे सकती है। इच्छा शक्ति जरूर आप मजबूत करें।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया रत्नी जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले दर्शक विजय कुमार जी हमारे साथ बराला से जुड़ गए हैं। विजय कुमार जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
ठीक है जी।
विजय कुमार जी, हमारी आवाज सुन पा रहे हैं आप?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
बोलिए।
जी, आप कार्यक्रम में जुड़ गए हैं, पूछिए क्या पूछना चाहते हैं।
नहीं, ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਪੁੱਛਦਾ ਸੀ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕਿਤਨੀ ਫੀਸ ਆ ਤੁਹਾਡੀ?
यहाँ पे कोई फीस नहीं है, यहाँ news स्कूल का है। आप किसी भी प्रकार की बात हाँ पूछ सकते हैं। आप चाहे दूर बैठे हैं, नज़दीक बैठे हैं, ये जो कार्यक्रम है।
ਕੋਈ ਨੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ।
हाँ बताइए क्या पूछना चाहते हैं।
ਹਾਂ, ਮੇਰੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਬਾਬਤ ਪੁੱਛਣਾ ਸੀ। 3/6/1986 ਦਾ ਜਨਮ ਆ ਉਹਦਾ।
3 जून 1986।
84।
अच्छा 83
84 84।
84, बिल्कुल ठीक है। टाइम बताइए।
ਟਾਈਮ ਹੈਗਾ 5:41 AM।
बिल्कुल ठीक।
ਬਰਨਾਲੇ ਦਾ ਜਨਮ ਆ।
क्या पूछना चाहते हैं,
ਹੈ ਜੀ।
क्या क्वेश्चन क्या है आपका?
ਮੇਰੇ ਮੁੰਡੇ ਦੇ ਬਾਬਤ ਆ ਜੀ, ਵੀ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਆ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ,
देखिए, हाँ बिल्कुल ठीक है।
ਕੰਮਕਾਰ।
विजय कुमार जी, परेशानी बताएं कि क्या कुछ दिक्कत है, किस बात को लेकर आप अपने बच्चे के बारे में पूछना चाहते हैं। आप सवाल करेंगे तब जवाब दिया जाएगा।
ਉਹ ਗੁੱਸਾ ਬਹੁਤ ਕਰਦਾ ਜੀ।
जी
हाँ बिल्कुल ठीक है आपकी बात। देखिए, ये यहाँ पे समय थोड़ा सीमित होता है, हम एक आधे क्वेश्चन का ही आंसर दे सकते हैं। एक क्वेश्चन का आज लीजिए, कल लीजिए, परसों लीजिए, ऐसे करके आप अपने सारे प्रश्नों का हल जान सकते हैं। आपने पूछा गुस्सा, गुस्सा क्योंकि इसके अंदर थोड़ा स्वाभिमान है, थोड़ा असूल का पक्का है और इसके कारण इसको गुस्सा आता है, क्योंकि ये गलत बात बर्दाश्त नहीं कर पाता और डिप्लोमेट नहीं है, बात को घुमाने की कला इसके अंदर नहीं है, जो कि आजकल बहुत ज़रूरी है। इसके कारण गुस्सा आता है। काम काज का जो क्षेत्र है वो भी कोई बहुत अच्छा नज़र नहीं आ रहा। अगर ये विदेश की तरफ रुख करेगा तो इसका जीवन कामयाब हो जाएगा। विदेश की तरफ इसको कोशिश कीजिए और वहाँ जाके इसका भाग्य उदय होगा, कामयाबी मिलेगी। आज से ही इसके बारे में ये प्रयास आप शुरू करें।
बहुत बहुत शुक्रिया विजय कुमार जी कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। आचार्य जी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों को उनकी समस्या का समाधान बताने के लिए।